नमस्कार मैं हूं निहा दानी वाल और स्वागत है आपका जी दियूज इंडिया में आईए नजरे डालते हैं आज की खबरों पर उतरबिदेश की राजधानी लखनाउ समेद परदेश के विभिन जन्पदों में इन दिनों सबजियों के कीमत में लगतार बढ़ोत्री हो रही है धनिया की पत्ती का दाम परदेश के कई जन्पदों में 100 रुपे प्रती किलो के आसपास है मही भिनडी के दाम भी 20 रुपे प्रती किलो के आसपास पहुंच गई हैं इन दिनों 5 की कीमत biz इसी दिनों के मुकाबले वर्तमान में ड़स रुपए से अधिक कम है इसके लावा सबजिमंडी में हरा मटर गाजर बैंगन, फूल वे पत्ता गोभी की कीमतों में भी गिरावट दर्ज की गई है 10 ग्राम सोना सस्ता होकर 50,561 रुपए का हो गया है एक किलो च्वादी के दाम भी कम हो गई है और अब यह है 56,760 रुपए में बिक रही है दिली सर्राफ बाजार में सुमवार को सोने के दाम 114 रुपए प्रती 10 ग्राम की कमी के साथ 50,561 रुपए प्रती 10 ग्राम पर बंद हुए पिछले कारोबारी सत्र के दौरान दिली सर्राफ बाजार में सोना 50,676 रुपए प्रती 10 ग्राम पर बंद हुआ था वही चांदी के दाम 136 रुपए की गिरावत के बाद 56,760 रुपए प्रती किलोग्राम पर बंद हुए वही पिछले कारोबारी सद्र के दोरान दिली सर्राफा बजार में चांदी 56,860 में रुपए प्रती किलोग्राम पर बंद हुए जहां पर रोजगार सेवक के रूप में सुमेर सिंग तैनाथ है जो की मौके पर मजदूरों की संख्या में बड़े पैमाने पर घोटाला कर सरकार को चूना लगा रही है इसके लावा आपके बता दे कि नाबालिक से भी मजदूरी कराई जा रही है सरकार के लाख प्रियासों के बावजूद भी बाल मजदूरी लगतार प्रगती पर है बच्चों का समुचित विकास सोच विक्सित करने के लिए बच्चपन जीना बहुत जरूरी है ऐसे में बच्चों के बच्चपन का छिन जाना किसी अभिशाप से कम नहीं बाल मजदूरी वैसे तो मजबूरी में ही की जाती है लेकिन सरकार के दौरा बाल मजदूरी को कानूरन जुर्म घोशित किया गया है इसके बावजूद भी सरकार को ठेंगा दिखा कर वरोरा के रोजगार सेवक के दौरा बाल मजदूर निरज पुत्र अजवीर से अधिकारियों को ठेंगा दिखा कर कार्य कराया जा रहा है जनपत बलिया के संबीम स्कोल से निशुलक बस मेडिकल विवस्था वे भोजन के साथ बैशनाद धाम के लिए निकला नंदी बम से वकट जब था चेर्मेन संजे पांडे ने बताया कि हर साल की भाती इस साल भी हजारों की संख्या में श्रधालू बैशनाद धाम के दर्शन के लिए आई हुए हैं जिसके लिए निशुलक खाने पीने के वेवस्था, मेडिकल वेवस्था, वाहन वेवस्था की गई है स्कूल परिसर में भक्ति की धारा प्रवावी साधना गुप्ता के निधन पर श्रधांजली अर्पित करने पहुँचे उत्तरपदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितिनाथ बता दे कि गुलाइम सिंग यादव के आवाज पर मुख्य मंत्री योगी आदितिनाथ पहुचे जहां होने शोख सम्वेजना व्यक्स करते हुए श्रधा सुमझ अर्पिति बयाना में गोवर्दन मुडिया के परसित मेले के लिए भी रोडवेज के और से अभी तक एक भी अतिक बसका इंतिजाम नहीं के जाने और नहीं अभी तक बयाना से सिदे गोवर्दन तक के लिए रोडवेज की एक भी बस लाए जाने से गोवर्दन के परसित मुडिया मे वहीं परसित मेले के अवसर पर रोडवेज बसों के अब डग्यमार वाहन संचाल को की चांदी हो रही है। वहीं आत्रियों को परिषानी भी हो रही है। पथर गड़ाई एवं निर्मान मजदूर संग सी रोही ने जला कलेक्टर को मजदूरों की समस्याओ के निस्तारन के लिए एक ग्यापन सोपा भारते मजदूर संग के मेडिया प्रभारी गौपाल सिंग राउ ने बताया कि संगठन के शिष्च मंडल ने सिलिकोसिस विमारी से मृत्यू के बाद मिलने वाली साहितार राशी के भुकतान की मांग की राव ने बताया कि विगत एक से दो वर्षों में सिलिकोसिस जैसी प्राण घातक बिमारी के कारण जान गमाने वाले मज़ूरों को आज तक सहेता राशी नहीं मिल पाई है जिस कारण उनके बच्चों वे परिजनों के पालन पोशन में मुश्किले बढ़ती जा रही है जिन मज़ूरों को किसी कारण वश आज तक सहेता नहीं मिल पाई उनको सहेता राशी दिलाने की पूरी कोशिश की जा बता दे कि गाजे बाजों के साथ महराज जी के आगवानी की गई इससे पूर्व सुधा सागर जी महराज ने कहा कि वह 1986 में गुरूवर श्री विद्या सागर जी महराज के साथ प्रथम बार्क बाला बेहट पधारे थे कारेक्रम की अध्यक्षता करते हुए प्रभारी उपधार दिकारी ने कहा कि तेजी से बढ़ती जनसंख्या भी चिंता का विश्य है जिसके प्रभावे नियंतरण के लिए हम सभी को मिल जुलकर सरकारी कारेक्रमों को लागू करने और उन्हें प्रभावी ढंग से सफल बनाने के प्रियास करने होंगे ब्लोक हेल्थ सुपवाइजर मान सिंग मेना ने बताया कि इस अफसर पर परिवार नियोजन कारेक्रम वे कोविद नाइंटीन नेशन आदी कारेक्रमों में अच्छा काम करने वाले स्वास्ते करमियों को वे पुरुशनस बंदे कराने वाले दो जनों को भी दो लोगों को भी उपहार भेट कर सम्मानित किया गया इस अफसर पर ब्लोक सीमेचो डॉक्टर धरमेंदर सिंग ने कहा कि उपस्तित सभी स्वास्ते करमियों वे स्वास्ते केंदर प्रभारियों को सरकारी योजनाओं की जानकारी देते हुए उनकी समिक्षा की वे निर्धारित लक्षियों को शिग्र पूरा करने की निर्तेश देवाडी में सीम फ्लाइंग में नगर परिशद के स्वयुक्त टीम ने सोंवार को शहर में पतंग बनाने वालों पर कारवाई करते हुए करीब 40 किलोग्राम पॉलतिन से निर्मित पतंगों को जब्त किय वही दो दुकानदारों के 25-25 हजार और एक दुकानदार का 10 हजार उपय का चालान भी काटा गया है जैसे ही सीम फ्लाइंग और नगर परिशद की टीम बाजार पहुची तो बाजार में हड़ कम्प मच गया और पतंग विक्रेता अपनी दुकानों को बंद कर फरार हो टीम ने पतंग विक्रेताओं के यहां रेड की नगर परिशद की टीम को यहां पर चाइनीज मांजा तो नहीं मिला लेकिन पॉलतिन से बनी हुई पतंग करीब 44 किलोग्राम मिली जिनको जब्त कर मौके पर ही चालान काटे गए और आज के पॉलेटिन में फिराल इतना ही तक फिर हासिर होगे कुछ और नई खबरों के साथ तब तक के लिए नमस्कार